अब देखें बच्चों कि आप ट्रिग्नोमेट्री तो जानते हैं अब ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन क्या होता है तो एसा फंक्शन जो कि ट्रिग्नोमेट्री रेशियो को इन्वाल्व करता है इस उसकी डेफिनिशन सबसे पहले मैं बोल देता हूँ आप लिख भी लीजे The function that involves trigonometric ratios, t-ratios भी बोलता हूँ इनको in short That function that involves trigonometric ratios called trigonometric function Okay ऐसा function जो कि trigonometric ratios involve करता है उसको हम क्या बोलते है Trigonometric function Function के बारे में बच्चों आप लोग क्या जानते हैं कि आप जानते हैं कि एक function x का होता है x square प्लस x ऐसा होता है मतलब this is function of x Okay this is function of x Algebraic function भी कहते हैं इसको function of x भी बोलते हैं आप लोग ठीक न तो यह अपना function of x कहलाता है ठीक है तो यह function of x कहलाता है बट अब हम पढ़ रहे हैं Trigonometric function तो मैं आपके सामने एक Trigonometric function लिख रहा हूँ This is also the function of x but this function is looking like sin square x प्लस cos x अब यह देखिए इस function में input variable क्या है x है input variable क्या है x है मगर बिटा यहाँ पे sin और cos के term involved है इसलिए यह function क्या कहलाएगा Trigonometric function अगर मैं कहूंगा fx equal to sin की power 4x ठीक ना तो यह बिटा Trigonometric function है ठीक ना तो हर function के जैसे एक Trigonometric function होता है कि वेल फर्क यह होना है कि पहले जहाँ पर आप already algebra इस्तमाल करते थे simple variables इस्तमाल करते थे आप वहाँ पर क्या इस्तमाल करेंगे Trigonometric function इस्तमाल करेंगे यदि आप से कहा जाएगा कि exponential function तो आपका function कैसा बनेगा fx equal to e की power x प्लस e की power 2x यह देखिए तो यह जो function है इसमें exponential exponent involved है क्या involved है तो यह function कहलाएगा exponential function अगर मैं आप से बुलूँगा logarithmic function तो इसमें आप जो है log के term रखेंगे तो देखिए यहाँ पर log x का function है ठीक है ना और आप इसमें कुछ भी आप add भी कर सकते हैं जैसे log 1 by x add कर सकते हैं तो such a function is called logarithmic function ठीक है ना अब आप यह समझें कि अभी तो थोड़ा सा simple है आपके सामने concept जब तक आपके पास single single type of function involved है बच्चों आपके सामने एक ऐसा भी scene आ सकता है कि multiple function involved हो जैसे मैं आपके सामने लिखता हूँ function of x equal to इसे में है log x इसे में है sign का एक सीरी कि टिगनोमेट्रिक भी involved है और इसी में exponential भी involved है और लिए भाईया हमने तो इसमें algebra भी involved कर दी क्या involved कर दी algebra तो बटा यह बहुत सारे function इसमें mix है बहुत सारे function mix है ऐसे function को बोलते हैं हम transdental function क्या बोलते हैं transdental function ठीक है ना transdental function वो तो अभी तो हमें हला कि आप कह रहे होगी कि सर पढ़ाने चले थे आप technometric function और आप लॉग आउक क्यों लेकर क्या आगए बटा जब बात सुरू कर दिये तो आँगे पीछे की जानकारी लेने में क्या बुराई है है ना इसको बोलते हैं अपन transdental function अब बटा function में आता क्या है अगर आप individually इसको function chapter से देखते हो बटा तो दो बड़े तगड़े सवाल बनते हैं एक बनता है domain और एक बनता है range ज़्यादा मैं deep में नहीं जाँँगा domain और range के बस मैं इतना बता दूँगा कि बटा function एक चक्की होती है function क्या होती है एक चक्की होती है जो चीजों को process करके देती है इसमें आप x डालते हो और बदले में y निकालते हो बदले में क्या निकालते हो y तो बटा जो जो x आप इसमें input में दे सकते हो क्योंकि ये सारा function किस input पे काम कर रहा है x input पे किस input पे काम कर रहा है तो भाईया जो जो input आप दे सकते हो जो जो x की value दे सकते हो वो x की value का जो set कहलाएगा वो domain कहलाएगा समझ में आ गया तो domain का मतलब होता है क्या set of values of x set of values of x यानि की input मतलब input का जो set होगा वो domain कहलाएगा और जो output का set निकलेगा that is called range तो what is range यह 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 निकलेंगे बहुत सारे तो set of values of output कहलो यह set of values of y क्या कहलाएगी range कहलाएगी क्या कहलाएगी range तो बिटा यह range की definition है और यह किसकी definition है domain की बोलिए इतनी बात आपको समझ में आ गई न ठीक है बच्चों तो यह domain और range बता दिया अब हम topic की तरफ वापस आते हैं बटा topic की तरफ हम वापस आते हैं जिसका नाम है trigonometric function तो बच्चों हम हर function में क्या सीखते हैं हम हर trigonometric function में हम trigonometric function तो आपने देख लिया trigonometric function अब हम topic की तरफ चलते हैं trigonometric equation क्या चलते हैं बटा trigonometric equation function और equation में थोड़ा सा फर्क है बटा एक लकीर का फर्क है छोटी सी देखिए तो अब हमारा जो mainly जिस topic के अंदर हमको गुसना है वो है trigonometric equation ठीक है बच्चों अब मैं ये believe करता हूँ कि trigonometric function में आपको सारे trigonometric ratios की जानकारी होगी मैं अभी इतना मान के चल रहा हूँ कि आपको sign, cost, and sub की जानकारी है ठीक है ना क्योंकि आपने class 11th में trigonometry बहुत अच्छे से deep में बढ़ी है आपको properties भी पता है यदि नहीं पता होगी तो बीच-बीच में मैं आपको बताता जाओंगा बड़ी अच्छी बात है अब मैं यह मान के चल रहा हूँ मुझे आना है trigonometric equation पे जो मेरा main topic है आज की class का trigonometric equation तो भाईया आपने देखा था आपने क्या देखा था आपने देखा था फंक्षन या quadratic function से मैं सरुबात करूँ तो आपने quadratic function 10th class में पहली बार क्या देखा था आपने quadratic function देखा आपने की quadratic function की standard form होती है ax square plus bx plus c यह quadratic function होती है यह क्या थी भाईये मैंने क्या लिख दिया है यह मैंने लिख दिया है quadratic function क्या लिख दिया है quadratic function ठीक है ना अब बेटा मैं quadratic equation लिख रहा हूँ quadratic equation equation तो quadratic equation का मतलब हो गया बेटा ax square plus bx plus c अगर आप किसी चीज के right side में zero बना दो तो बेटा वो standard form की equation बन जाती है क्या बन जाती है standard form की equation standard form की equation तो बेटा equation वेड में equal लगा है equal equal मतलब जहां ऐसा structure ऐसा trigonometric structure जिसमें equal sign contain हो उसको क्या बोलोगे equation okay so the trigonometric structure that contain an equal sign is called trigonometric equation मैं लिखता हूँ आपके सामने like ही आपके सामने sin x equal to 1 by 2 है क्या है sin x equal to 1 by 2 equal लगा है की नहीं लगा है अब देखो बेटा अब ये trigonometric function नहीं है अब ये trigonometric equation है क्या है ये trigonometric और आप कुछ भी गर के बेटा right side में 0 भी बना सकते हो equation आपको आजादी रेता है कि आप right side में 0 बना सको क्या बना सको जब आप किसी equation को standard form में लिखते हो तो उसके right side में आपको क्या लिखना पड़ता है 0 ठीक है चलिए अब थोड़ी सी feeling लेके आते हैं आपके पास पहले जैसे आपके पास मानलो को equation दिया है बेटा x square plus 5x plus 6 question आता है इसको solve करो क्या करो इसको solve करो तो solve करने का मतलब बेटा x की वो value निकालो जो इस equation को satisfy करे क्या करे इस equation को तो आप middle term splitting का use करके इसकी equation की 2 value निकालते हो एक निकालते हो X equal to minus 3 और एक X equal to minus 2 I hope आपको पता होगा कैसे solve करते हैं मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ तो एक value आप निकालते हो minus 3 एक value क्या निकालते हो आप minus 2 बेटा ये जो values होती है इनको हम बोलते हैं trigonometric equation sorry algebraic equation का solution क्या कहलाते है solution कहलाते की निकालते है इस quadratic equation का क्या कहलाते है solution को क्योंकि question लिख करके आता है solve करो तो solve करके क्या निकलेगा solution निकलेगा और इन्हीं बातों को बेटा ये जो X की value आई है इन्हीं को बोलते हैं solution इन्हीं को बोलते हैं roots क्या बोलते हैं इनको बेटा समझ में आ गया अब ये इस question पर आओ तो बेटा आपको x की वो value चाहिए है जैसे मैंने लिख दिया sin x equal to 1 by 2 तो आपको x की वो value चाहिए जो equation को satisfy करे मतलब equation को दोनों तरब से equal कर दे तो यदि चलिए मैं आपके शुक्सानती के लिए मैं लिखता हूँ थोड़े दिर के लिए sin 30 degree equal to 1 by 2 बोली sin 30 क्या होता है और ये भी क्या होता है मतलब बताओ बच्चो 30 degree ने satisfy कर दिया की नहीं कर दिया कर दिया ना तो 30 degree क्या होगा बेटा इसका solution होगा क्या होगा इसका बेटा समझ में आगया की नहीं आगया अब सवाल ये है मेरे बच्चों कि देखो बेटा यहाँ पर इसके दो solution निकले हैं कैसे solution निकले हैं दो solution क्योंकि बेटा ये देखो ये जो graph होता है बेटा इसका x square plus 5x plus 6 बेटा quadratic equation का quadratic equation का बेटा graph होता है पैरा बोला क्या होता है बेटा quadratic equation graph पैरा बोला होता है और बेटा अपन को इसको equal किस्से करना है zero से किस्से equal करना है तो बेटा zero वाली line ये जाती है इसे बोलते हैं x-axis क्या बोलते हैं इसे बेटा x-axis का question आपने पढ़ा है y equal to zero y equal to zero मेरे बच्चो feeling को पकड़ना जबरदस्त वाली feeling आने वाली है देखो बेटा graph दो है दो जगे पर zero हो रहा है एक यहाँ पर और एक यहाँ पर बेटा पहला root कहलाता है alpha दूसरा root कहलाता है बेटा यहाँ पर alpha पने निकाल लिया बेटा minus 3 और बेटा कितना निकाल लिया minus 2 अब बेटा यह बताओ अब यह graph कभी नीचे तो आने वाला है नहीं वापस लोट करके बोलो भाई लोट कहाएगा क्या नहीं आएगा बेटा उपर ही जाता जाएगा जाता जाएगा ना बिल्कुल जाता जायगा मतलब बेटा अब इसके रूट और पॉसिबल होने नहीं है क्योंकि बेटा यह graph लोट करके नीचे नहीं आएगा मतलब यह graph periodic नहीं है कैसा नहीं है जी हाँ यह graph not periodic है यह जो अपना function है यह function जो था अपना यह not periodic है कैसा है नौट पिरियोडिक है ना पिरियोडिक तो बिटा ये पिरियोडिक नहीं है मगर अब दूसरी सिचुईशन देखो बिटा जो हमारे पास साइन एक्स, कॉस, एक्स, टैन एक्स जितने भी बिटा अपने पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जितने भी बिटा आपने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़े है सब के सब क्लास 11th में पढ़े है और आपने इनके ग्राफ भी देखे होंगे ये सब के सब पिरियोडिक है क्या है बिटा ये सब के सब ये पिरियोडिक फंक्शन है तो बिटा periodic function में कोई एक value नहीं होती है बहुत बार value होती है जैसे मानलो बिटा आप race में दोड़ रहे हो ये मानलो कोई चक्कर है और आप race में दोड़ रहे हो बिटा मानलो race जो है आपको करनी है 9 lap है या 10 lap है समझ गए आपको race में तब रुकना है जब तुम 5000 मेटर दो कित इतने बार होंगे आपका हो सकता है आपने पहली बार start किया तो 0 second पर थे आप यह 0 minute पे थे बताइए ऐसा नो हो सकता है कि पहली बार आपने start किया हो तो time t बराबर 0 हो पुलेस हो सकता है जब आप दूसरी बार लोट करके आए तो time t बराबर कित्ते सेकंड हो जाए 20 seconds फिर टाइम से आजाए फिर टाइम आपका आजा मालो कित्ते सेकंड पर थक गए थोड़ा सा लेट हो गए समझ रहे हैं मतलब आप इस value पर आप इसी पर कई बार आ रहे हैं function है कैसा function है मतलब बार बार अपनी value को repeat करने वाला time बदल रहा है but value वही है time बदल रहा है देखिए और value वही है point यह point है अब a point के corresponding की देखो यह T1 है यह क्या है T2 है यह क्या है T3 और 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 आंगे बढ़ते जाओगे तो और time निकलते जाएंगे ठीक है न ओके अब मैं sign के graph में आता हूँ और आपको explain करता हूँ कि मैं sign की भाशा में क्या बूलने वाला हूँ देखिए बटा y equal to sign x का graph देखिए पहले फिर आपको समझ में आएगा sign x का graph I hope सब ने पढ़ रखा है class 11th में और पता भी होना चाहिए सब को बटा यह x axis है यह y axis है sign x की बटा maximum value होती है plus 1 किती होती है और minimum value किती होती है minus 1 यही sign का range होता है minus 1 to plus 1 यह sign x का graph है आप देखिए sign x की value यह देखिए ग्राफ इस तरीके से जाएगा बटा यह बटा graph जाता है इसको बोलते है sign o soidal graph पीछे भी जाएगा बटा ठीक है तो sign x जो होता है बटा input में कहां से कहां लेता minus infinity to plus infinity यह इसका domain है क्या है बटा यह domain x का set होता है तो minus infinity to plus infinity बट range y की बात होती है तो range क्या होगा close interval minus 1 to plus 1 because बटा touch भी हो रहा minus 1 पर यह देखो touch हो रहा है अग वोई चीश टच होती तो शामिल होती इसलिए close interval ठीक है तो बटा अपन ने y equal to sign x बना दिया graph अब देखिए equation क्या है अपना equation है अपने पास जो मैंने दिया दिया है sin x equal to 1 by 2 sin x equal to कितना ठीक है मतलब जो sin x की value है 1 by 2 के बराबर होनी चाहिए ठीक है sin x की value किस के बराबर होनी चाहिए अगर मैं इसको function के रूप में treat करूँ तो यह दो अलग-अलग function निकलेंगे पहला y equal to sin x और दूसरा y equal to 1 by 2 एक निकलेगा y equal to sin x और एक निकलेगा y equal to 1 by 2 और हमको देख रहा है कि दोनों equal कहां पे हो रहे हैं तो आप बनाए y equal to 1 by 2 बेटा y equal to 1 by 2 क्या होगी line होगी क्या होगी line parallel to x-axis कभी भी आप y equal to something की बात करते हो तो parallel to x-axis तो देखिए मैं यहाँ पे एक y parallel to x-axis ले लेता हूं line तो यह देखिए यह 1 है बोली हाँ है न 1 by 2 y की value यहाँ पर कहीं पर होगी अब y equal to 1 by 2 मतलब हर जग है y equal to 1 by 2 तो यह देखिए यह हो गया y equal to 1 by 2 समझ्ञा गया यह क्या है y equal to 1 by 2 अब यह यहाँ पर 1 by 2 भी लिख देता हूं मैं आपके लिए यह देखिए 1 by 2 है अब आप देखिए कि कहां कहां पर sin x और 1 by 2 equal है जहाँ पर मिल रहे होंगे यह sin के लिए भी 1 by 2 है y के लिए 1 by 2 है की नहीं देखिए ग्राफ नंबर 1 है और यह ग्राफ नंबर 2 है दोनों एक दूसरे को कहां पर टच कर रहे हैं यहां पर टच कर रहे हैं ठीक है अब मैं यहां पर value डाल देता हूं इंगल की बिटा यह कितने radian 0 radian है ना यह बीच में कितना होता है बिटा 5 by 2 थरी जा 3 by 2 5 by 2 4 जा 2 by 2 विल्कुल सही और 5 by 2 फाइब जा 5 by 2 और 5 by 2 6 जा 3 by ऐसे और यह बिटा 4 पाई और यह कितना बिटा 5 पाई समझना आ गया आप देखिए कि और यह बिटा माइनस पाई तो ये देखिए कि आपकी value 1 by 2 यहां पे हो रही है तो पहला 1 by 2 कहां पे निकल रहा है 0 और 90 degree के बीच में अब बेटा degree की बात करूँगा तो आपको feeling अच्छी आती है है ना क्योंकि degree से अपने बच्पन से पढ़े है और ये 180 degree है तो 0 और 90 के बीच में पहला एंगल जो हम लोग का निकला था वो कितना निकला था 30 degree कितना निकला था जी हां समझ गए 0 और 90 के बीच में जो पहला एंगल हमारा निकला था वो कितना निकला था 30 degree अब इसके बाद देखिए यहाँ पर फिर से यह चीज बराबर हो रही है ठीक है अब अब थोड़ा से दिमाख लगाएं तो अगर यहाँ का gap 30 है तो यहाँ कभी कितना होगा तो 180 में से 30 का मतलब कितना 150 कितना हो जाएगा 150 मतलब बिटा sin x की value 1 by 2 दो जगहे 2 जगहे 5 जो है sin x equals to 1 by 2 जो है अगर आपको कह दिया जाए condition दे दी जाए कि x की between value जो 0 से लेके 2 pi लेनी है किती लेनी 0 से लेके तो आपके solution बनेंगे x equal to पहला 30 degree और दूसरा कितने degree 150 क्योंकि बेटा जो देखो 1 cycle में, 2 pi की बीच में दो ही जगे यहां से लेकर यहां तक पूरा चल के, 0 से 2 pi की बीच में 2 जगेimmung की value आई है, 1 by 2, आई हे कि नहीं आई है, 1 30 डिग्री पर, 1 10 पर, 1 50 पर, समझ में आगया, तो बता जी, 0 से लेकर, 0 से लेकर के, जो πाई के बीच का solution होता है वो कहलाता है principal solution क्या कहलाता है जी हाँ यह जो है इसको radian में भी लिख सकते हो आप pi by 6 है यह और यह कितना है 5 pi by 6 कितना है बटा 5 because 5 into 30 equal to 150 बोली clear है तो बटा यह जो solution है आपका कहां से है 0 से πाई के बीच में है आपको इस solution को बोलते है principal solution क्या बोलते है बटा principle solution क्लियर हो गया हाँ यह कहलाता है principal solution spelling गलत लिख दी मैंने principal पी ल इ ठीक है ना इसको बोलते है principal solution जो बहुत पास में होता है 0 के तो principal solution होने की सर्थ क्या है इस बीच में क्या बैठा रहता है जीरो इधार पे पाई और इधार पे माइनस पाई इसके बीच के जो solution आएंगे बटो वो क्या होंगे principle solution और इसके अलावा जो आएंगे वो general में count होंगे किस में count होंगे अब देखिए आंगे यदि मैं बात करूँ अगर मैं आंगे बात करूँ बटा तो देखिए आंगे मेरे को 1 by 2 value फिर यहां पे मिल रही है बोलिए yes or no clear है कि नहीं है यह क्या है बटा 2 pi मतलब 360 degree है कि नहीं है बताईए तो 360 degree के कितना आँगे 30 आँगे क्योंकि symmetry graph चलती है भाईया जब यहां भी 30 था तो यहां भी कितना होगा 30 होगा ना कि नहीं होगा मतलब क्या value बन गई बटा 360 plus 90 आने की 390 degree आई ना ऐसे ही बटा यहां पे भी कोई ना कोई value टकराएगी कि ने टकराएगी क्योंकि बटा graph बार बार repeat हो रहा है फिर बटा यहां पे कोई ना कोई value मिलेगी कि नहीं मिलेगी और कोई ना कोई value यहां पे मिलेगी कि नहीं मिलेगी मतलब अब जानते भी आप क्या मिलेगी 4 pi plus pi by 6 और यहां 5 pi minus pi by 6 तो आपको सारे solution बताना एक बार में बड़ा impossible है क्योंकि कितने solution निकलेंगे infinite solution कितने निकलेंगे तो आप एक तरकीब लगाते हैं जिससे आप सारे solution बना देते हैं और उस तरकीब को उस solution के format को बोलते हैं बटा general solution क्या बोलते हैं हाँ तो अब हमने पढ़ लिया बटा principle solution मतलब zero के पास वाला समझ गए अब बटा general solution ठीक है ना यह बलकुल zero के पास का था अब पढ़ाता हूँ मैं general solution अब जैसे general solution के लिए मैं एक line और बात आप से कर लेता हूँ मैं बोलू बटा की sin x की value zero कहां कहां पर हो रही है तो sin x की value zero कहां पर होगी यहां पर तोकि y equal to sin x है y equal to क्या है sin x है और मैं आप से बोलू sin x equal to zero मतलब y की value किती होनी चाहिए जीरो अब y की value zero कहां पर हो रही जीरो पर पाई पर 2 पाई पर 3 पाई पर 4 पाई पर 5 पाई पर minus पाई पर yes or no तो यदि मैं बोलू आप से कि मेरे solution का मेरे equation का technometric equation का solution लिखो technometric equation है sin x equal to zero then you will say my answer is x equal to n पाई where n belongs to integer देख लो सर सारे है अब अगर आप n की value 0 डालोगे तो क्या निकलेगा 0 n equal to 0 पर बोलो yes or no n equal to 1 डालोगे तो क्या निकलेगा x equal to पाई ये 1 पर अगर आप n की value 2 डालोगे तो क्या निकलेगा 2 पाई अगर आप n की value minus 1 डालोगे तो कितना निकलेगा minus पाई because n integer है integer में आप कुछ भी ले सकते हो अगर आप n की value बेटा minus 2 डालोगे तो कितना निकलेगा minus 2 पाई बताएगे सारे solution involved हो रहें कि नहीं हो रहें तो एक ऐसी structure जो सारे solution को involved करे उसको हम क्या बहुते है general solution क्या बूलते है ब için हुआ न्पई होगा भाई अभी तो बताया यार precise equal to कितना होगा न्पई ये कहलाएगा general solution क्या कहलाएगा आ रहा है समझ में ठीक है ना एक्स इकॉल टू जीरो ये कहलागा जनल सलूशन अब इसका प्रिंस्पल सलूशन क्या होगा जीरो क्योंकि जीरो पे जीरो होता है या पाई भी ले लो और इधर पे जाओ तो माइनस पाई ले लो क्योंकि sin 0 भी 0 होता है sin 0 कितना होता है sin πाई कितना होता है और sin minus πाई कितना होता है ठीक है तो ये तो बनेगा अपने principle solution 3, 1, 2, 3 clear ना बट बाकी विटा देने के लिए तो कहलाएगा general solution ठीक है अब आप से कोई बोले कि sin इस से फायदा क्या हुए एक चीज़े भी सीख लिए आपने आप से कोई बोले sin 7 πाई क्या होता है आँख मूंद करके answer 0 बोलोगे नहीं बोल पाऊगे क्योंकि sin n πाई हर n πाई के लिए sin की value क्या होती है 0 तो n πाई में बेटा 7 πाई भी आ जाएगा उसकी value किती हो जाएगी 0 तो ये फार के बेटा general solution में और principal solution में general solution जो होता है all possible solution बताएगा और principal solution के बेटा 0 के आसपास के solution बताएगा एक ये दो ठीक है तो अब बेटा क्या करेंगे अब हमको याद करने है कुछ general solution to learn कुछ हमें याद करने है general solution कैसा पहले मैं 0 बाले बता देता हूँ अगर कहीं पर sin x equal to 0 लिखा है बच्चों तो इसका general solution होगा कितना बोलो x equal to n pi अगर कहीं पर cos x equal to 0 लिखा है तो general solution क्या होगा अब देखो cos x की value 0 कहां पर होती पाई बैटू पर बट general solution पढ़ा रहा हूँ तो answer x equal to 2n plus 1 pi by 2 यहाँ पर minus भी चल सकता है plus b और जो लेना हो लेलो ठीक है न आप n की value 0 रख करके देखो तो 2 into 0 कितना होगा 0 हो जाएगा और plus 1 pi by 2 तो answer कितना होगा pi by 2 समझ गए यह principal solution बन जाएगा अगला है देखिए 10x equal to 0 10x equal to 0 का general solution क्या बनेगा बताईए जल्दी बताईए 10x equal to 0 का general solution 10 0 पे 0 होता है बताईए बच्चो जल्दी से सोचके नहीं बनेगा अरे बहुत simple है अट 10x को क्या लिख सकते हो बेटा अब sin x upon cos x equal to 0 equal to कितना 0 clear है 10x की value जो है sin x upon cos x equal to कितना होती है 0 तो sin x upon cos x equal to 0 अब बेटा अगर यह 0 होना है तो जहां जहां यह 0 होगा वहां वह 0 हो जाएगा क्योंकि जैसे ही sin x 0 हो जाएगा वैसे 10x भी क्या हो जाएगा 10 sin upon cos है ना भाई clear हो गया अगर मैं आपसे बोलू वैटा cos x equal to 0 का general solution बताईए 2n plus 1 बिल्कुल सही 2n plus 1 पाई बेटो cos x equal to कितना होता है cos x का मतलब होता है cos x upon sin x बो हो है ना अब अगर 0 होना चाहते हो तो एक ही शर्त है भाई cos x को 0 कर दो cos x 0 कहां पे हो रहा था यहां पे तो आंसर कितना हो जाएगा इसका x equal to 2n plus 1 πाई बाई 2 clear की not clear यह हो गए अपने general solution sin x cortex 10 x ठीक है अब next बात करते हैं यह थे simple वाले हो गए कैसे वाले हो गए simple वाले हो गए ठीक है अब अगला देखिए जैसे कहीं पर आ गया sin x equal to sin alpha alpha क्या है बेटा principle solution है where alpha is principle solution तो इसका general solution क्या होगा बेटा आपको याद करना पड़ेगा x equal to n pi plus minus 1 की power n alpha आपको गए सर प्रूफ करा दो बेटा प्रूफ करने का कोई मतलम नहीं है याद ही करना पड़ेगा आपको मैंने भी याद किया है प्रूफ कर लोगे तब भी याद नहीं होगा समझगे ना प्रूफ करने में टाइम खराब नहीं करना तो x equal to n pi plus minus 1 की power n alpha clear हुआ clear हुआ अब कहोगे सर इसको implement करके दिखा दो आपको मज़ा आ जाए आए implement करता हूँ जैसे बेटा मान लो आपके पास लिखा है वही sin x equal to 1 by 2 तो सबसे पहले बेटा आप जो है sin x equal to इसको principal form में क्या लिख सकते हो sin 30 लिख सकते हो है ना यही आपका principal solution तो याने की sin x equal to sin pi by 6 कितना है pi by 6 sin alpha की structure में आने के बाद आप अपना rule लगा सकते है क्या है rule sin x equal to sin alpha की structure में आने के बाद क्या है x equal to देखे x equal to n pi plus minus 1 की power n into alpha बोलो alpha की जगे कौन खेल रहा है pi by 6 है बेटा pi by 6 आगे समझ में ना अब बेटा इसके मदद से आप चाहे जितने solution आप निकाल लो चलो आप मैं निकलवाता हूँ solutions अगर आप यह अपना solution आग चुका है समझ में आगे ना अब आप इसके solution निकालो चलो put करते हैं n equal to 0 n equal to 0 0 pi 0 हो जाएगा और minus 1 की power 0 1 हो जाएगा किबल बचेगा pi by 6 तो answer x equal to कितना आगया pi by 6 ठीक है न चलो अगला देखे n की जगा 1 डाल दीजे क्या डाल दीजे 1 n equal to 1 डाल देखे n equal to 1 कितना होगा 1 pi तो वह होगा pi minus 1 की power 1 कितना हो जाएगा minus pi by 6 कितना होगा 5 pi by 6 याद है आपको मैंने बताया था अभी उपर यह देखे pi by 6 के बाद दूसरा solution क्या निकला था 5 pi by 6 क्लियर हो गया और अगला बेटा 360 के बाद 2 pi plus pi by 6 याने 13 pi by 6 आएगा कितना हैगा 13 pi by 6 वह दिखा देते हैं आपको तो भाईया pi by दूसरा आगया आपने पास 5 pi by 6 आगे बढ़ जाओ n equal to 2 ले लो n equal to कितना 2 तो 2 pi plus minus 1 की पावर 2 क्या होगा 1 ही होगा 2 pi by 6 यह लिजे तो 6 2 जा 12 12 pi plus pi कितना होगया दे रहा सारे solution के नहीं दे रहा है दे रहा है ना सारे solution मिल रहा हैं आपको देख लो ध्यान से जितने भी solution यहाँ पे आएं हैं यह 2 pi के आँगे 5 by 6 बटा यही होगा 13 5 by 6 I hope आप समझ रहा होगे ठीक ना और आँगे करोगे तो बटा यह मिल जागा और मिलते ही जाएंगे because n belongs to an teaser कभी खतर ना होने वाली यात्र है n belongs to क्या है n teaser तो बटा आपको मिलते ही जाएंगे n belongs to an teaser है यह लिखना चाहिए मुझे यहाँ पे कि minus 1 यहाँ पे n belongs to an teaser तो यह कहलाता है बटा जनरल solution समझ में आ गया इसमें alpha क्या होता है principle solution हाँ जनरल तक जाने के लिए आपको principle की requirement पढ़ेगी बोलो समझ में आ गया कोई दिक्कत है क्या तो बटा principle solution तो आपको बहुत simply निकाल सकते हो देख लीजी minus 180 से लेकि plus 180 के बीच में जो लाई कर रहा है उसको हम क्या बोलते है principle solution अब आईए देखने हैं अगला बता दूँ मैं बटा cos x equal to cos alpha cos x equal to cos alpha ठीक है न तो cos x equal to cos alpha का general solution लिख लेंगे बच्चो x equal to 2n pi plus minus alpha ये होता है बटा ठीक है n belongs to integer अगला लिखेंगे 10 x equal to 10 alpha इसका general solution होता है बच्चो x equal to n pi plus alpha n pi plus alpha ठीक है न याद ही कर लेंगे ठीक है next देखें कुछ और general solution बटा sin square x equal to sin square alpha हो ये cos square x equal to cos square alpha हो ये 10 square x equal to 10 square alpha हो बटा तीनों का general solution एक ही है किसमत से x equal to n pi plus minus alpha क्या है बटा x equal to n pi plus minus alpha x equal to n pi plus minus alpha समझना आ गया कोई दिक्कत है क्या तो तीनों का एक ही general solution निकलेगा x equal to n pi plus minus alpha बूल ये clear है अब आपको क्या बनना चाहिए इसके लिए ये पूरा हो गया बटा यहाँ पे इस चेप्टर की पूरी नौलेज हो गई टिक्नोमेट्रिक की question की अब क्या करना है इस चेप्टर में अगर difficult question आये तो क्या करना है कुछ tips and tricks मैं बता रहा हूं आपको कि बटा कै इस चेप्टर और ज्यादा easy बनेगा number one अगर question edition form में आया है किस form में आया है इडिशन form में आया है बच्चो तो इसको question को घजीट करके आपको multiplication form में ले जाना है किस form में ले जाना है बटा multiplication form में समझ में आ गया तो मतलब यह दिक question addition form में है तो किसमें ले जाना है आपको जैसे मान लो question लिखा है sin c plus sin d equal to 1 by 2 तो यहाँ पर बेटा आपको sin c plus sin d का formula लगाना पड़ेगा 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 equal to 1 by 2 तब आप compare कर पाओगे तब आप क्या कर पाओगे compare तो एक general rule है बेटा इस chapter का जो भी addition form में चीज़ दी रहेंगे उनको कैसे ले जाओगे multiplication form में जुगार करके दूसरी चीज इस chapter में आपको topic 2 जो है इस chapter में आपको बेटा elite angle formula पता होने चाहिए elite angle formula और ये तो बेटा हर समय पता होने चाहिए elite angle formula जैसे मैंने बुल आपको बेटा sign 180 plus theta आपको खटाक से बनना चाहिए sir minus sign theta ये आपको बनना चाहिए क्या आप से बनते हैं इस सारे बनते हैं तो very good चार quadrant होते हैं चार quadrant में पहला all after school to college इसमें all positive इसमें sign positive इसमें 10 positive इसमें cost positive तो अगर ये चारो quadrant के आपको बहतरी न यूज आ रहा है तो फिर आप नहीं फसने वाले हो फिर principal solution आपकी मुठी में है समझ में आ गया तो ये दो चीजें आपके लिए बहुत important है अब आईए देखते हैं question एक बड़ी आसा question देखते हैं जैसे यहाँ पर दिया हुआ है एली डेंगल का use देखेंगे बटा जैसे बटा यहाँ पर आपको दिया हुआ है find the principal solution of cost theta equal to minus 1 by 2 ये लिजे cost theta is equal to minus 1 by 2 variable theta में क्या है technometric equation है बुली एस और नो तो पहले quadrant की picture बनाई है क्योंकि आपको क्या चाहिए है principal solution तो देखे ये all positive होता है और यहाँ पर sign positive होता है और फिलाल आपका cost दिया cost negative है तो यहाँ तो cost positive होगा और यहाँ पर cost क्या होगा अपना negative मतलब यही इसी में answer आना है अपना समझ में आगे न क्योंकि जाना या तो 0 to pi है और या तो 0 to minus pi है ऐसे जाओगे तो anti clockwise ऐसे जाओगे तो clockwise clockwise का angle बेटा negative आएगा और anti clockwise का angle बेटा positive आएगा तो हम तो anti clockwise चलेंगे क्यों आदद भी गाने अपनी जब तक कोई परिशानी नहीं है तब तक सीरे सीरे चलते है तो cost theta equal to 1 by 2 यह पता चल चुका है कि second quadrant में angle को ढखेलना है चलिए कैसे करते हैं सरल तरीका बताता हूँ cost theta minus लग कर लो और bracket के अंदर 1 by 2 लिख लो cost theta equal to minus क्या बेटा आप इसको cost 60 लिख सकते हैं ठीक ले है अब देखे बेटा इस property का यूज़ करते हूए second quadrant है यह होता है 180 तो अंदर का angle क्या होगा है 180 minus theta और आप जानते हैं कि cost 180 minus theta कौन सा quadrant second quadrant और 180 है मतलब no change 180 मतलब तो cost 180 minus theta क्या होता है बिल्कुल सही minus cost theta तो अब इसको उल्टा लिख लो minus cost theta को cost 180 minus theta माइनस cost 60 को मैं क्या cost 180 minus 60 लिख सकता हूँ यह लिख सकता भाई minus cost theta को cost 180 minus theta minus cost 60 को minus cost 180 minus 60 answer आगया cost 120 degree बोलिए दिख गया principle solution अब theta किसके जैसे है 120 है की नहीं है तो radian में लिख देता हूँ 120 को तो हमारा principle solution आचुका है theta equal to 120 degree और radian में convert करने के लिए आपको पता है किसका multiply करते है πाई का नहीं πाई अपॉन 180 का ठीक है 0 से 0 के answer करिए 3 6 जा 18 3 4 जा 12 2 2 जा 4 2 3 6 answer कितना हो गया 2 पाई भाई 3 radian समझ में आ गया so your answer is 2 पाई भाई 3 है radian clear है यह आपका principle solution है clear है बेटा यह आपका principle solution है आप चाहें तो एक और निकाल दे जैसा कि आपकी किताबों में लिकाल रखा है क्योंकि principle solution 0 से 2 पाई के बीच में भी लिया जाता है यह मैंने more accurate बता दिया है आप 360 के बीच में भी ले सकते हैं ठीक ना तो चलिए देखिए अगली बार देखिए cost मैंने क्या कर रहा था मैं cost theta equal to minus 1 by 2 cost theta equal to minus 1 by 2 तो cost की value negative पहली बार यहां पे होगी दूसरी बार कहां पे होगी यहां पे क्योंकि a sin 10 cost तो यह तो cost का गहर है तो यहां भी positive और यहां भी positive negative यहां पे होगी बोली यह सँनो तो यह क्या है 180 है नीचे जाना है तो cost theta equal to minus cost 60 बोली यह सँनो अब बताएए cost 180 plus theta कितना होता है third quadrant क्या होता है minus cost theta minus cost theta बिल्कुल सही cost 180 plus theta minus cost theta तो अब इस चीज़ को यहां पर use कर लेंगे तो minus cost 60 is equal to cost 180 plus 60 हो गया यहने cost कितना हो गया 240 degree आ गया समझ में और यह cost theta के equal है तो theta equal to कितना आ गया principal solution 240 degree ठीक ना तो 240 को रोडियन में बदल दो pi upon 180 0 से 0 cancel 24 pi by 18 काड़ दो बेटा 6 से 3 बार 6 से 4 बार answer कितना आ गया 4 pi by 3 तो देखिए दूसरा answer आया हमारा 4 pi by 3 तो जो 2 pi by 3 और 4 pi by 3 किया है principal solution है ठीक ना तो बेटा मतलब more specifically minus pi to pi के बीच में लिया जाता है बट आपको यहाँ पर 0 to 2 pi के बीच में लेना है बस बात खतम जो आपका principal solution कहां चलेगा 0 से लेके 2 pi के बीच में ठीक ना तो principal solution के definition the solution the solution of trigonometric equation lying between 0 radian to 2 pi radian called called principal solution equation बोली समझना आगया theta is between 0 to 2 pi तो यह है बच्चों आपकी पूरी थियोरी किस topic की trigonometric equation की समझ गये यह आपकी पूरी थियोरी है trigonometric equation की done चले अब इसके question की practice करेंगे okay and different different questions को देखेंगे thank you so much for being with us एना